Hello students, welcome back, welcome to a very very important video in calendar section. हम लोग इसमें पढ़ रहे हैं कुछ बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चंस। सबसे बढ़िया क्वेश्चन तो आपके सामने लिखा हुआ है, आप लोग इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। कुछ लोग उसे देखकर भी आंसर करने की कोशिश कर सकते हैं। क्वेश्चन है, a kid was born at twenty nine Feb seventeen ninety six. सत्रह सौ छियानवे को पैदा होना गुनाह नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है, नहीं था। तो ट्वेंटी नाइन फेब, बस यहाँ दिक्कत आ गई, उनतीस फरवरी। तो उनतीस फरवरी सत्रह सौ छियानवे को एक बच्चा पैदा हुआ, बहुत छोटा था वो उस टाइम, हाँ ऑब्वियसली। तो when will he celebrate his first birthday, तो वो बच्चा अपना पहला जन्मदिन कब मनाएगा? तो मैं आपकी एक जरा सी हेल्प इसके अंदर कर देता हूँ। Usually I don't help you, but यहाँ मैं हेल्प कर देता हूँ। देखो, जिस दिन पैदा हुआ है उस दिन तो अपना पहला बर्थडे मनाएगा नहीं, तो सेवेंटी नाइन सिक्स जो है वो तो ऑप्शन में नहीं है, तो ये गलत ऑप्शन है। अब करेक्ट ऑप्शन कौन सा है ये आप बताइए, टोटली योर चॉइस। ठीक है, चलिए सॉल्व करवाइए, आप सॉल्व करिए, पहले खुद खुद से सॉल्व करिए, दिमाग लगाइए, आपको एक बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट मिलने वाला है यहाँ पे। और इस क्वेश्चन को सॉल्व करवाने के बाद फिर मैं आपको एक और कुछ tricks बताऊंगा, उन tricks के जरिए आप जानेंगे कि ईयर्स रिपीट कब होते हैं। कहने का मतलब ये है कि 92 जो था उन्नीस सौ बानवे, वो 2020 का calendar बिल्कुल सेम था, है ना। जो calendar 1992 में था वही 2020 में था। तो उसका कॉन्सेप्ट बताने जा रहा हूँ। फिलहाल मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोगों ने आंसर दे दिया होगा। आंसर तो दिख ही रहा है, अट्ठारह सौ है ना। अरे यही सॉल्व किया होगा तुमने। हम्म, अब क्या दिमाग लगा होगा तुमने कहा सर ट्वेंटी नाइन फैब है, सेवनटीन नाइन्टी सिक्स है, उनतीस फरवरी, यार उनतीस फरवरी लीप ईयर। अब कुछ लोग चले गए होंगे सॉल्व करने 96 को फोर से, कुछ लोगों ने 1796 को फोर से डिवाइड किया होगा और फिर ये जाना होगा कि वो लीप ईयर है। कुछ और भी you know very intelligent students, उन्होंने क्या किया होगा, 96 को फोर से डिवाइड किया होगा, भाई ये भी तरीका है, और फुल डिवाइड हो गया होगा तो उन्होंने कहा होगा लीप ईयर है। और उनसे भी तेज इंटेलिजेंट स्टूडेंट्स कुछ होंगे, उन्होंने 29 फैब यानी कि उनतीस फरवरी देखा होगा और तुरंत कहा होगा कि यार जब उनतीस फरवरी आ रहा है तो वो तो लीप ईयर ही होगा, और लीप ईयर तो हर चार साल बाद रिपीट होता है। ऐसा ही हमने सोचा, ऐसा ही हमने पढ़ा है हमेशा। गाइस मैंने कहा था ना, ऐसी कोई गारंटी नहीं है कि वो चार साल में रिपीट होगा। हम्म, तो आपने जो ये खूबसूरती से आंसर लगाया ये गलत है। गलत इसलिए है कि एटीन डबल जीरो, चलो इसको तुमने फोर से डिवाइड किया होगा, तुमने कहा होगा कि सर ये फोर से तो डिवाइड हो जाता है, पर बच्चों जिसके आगे दो जीरो आ जाते हैं, जिस ईयर के आगे दो शून्य दो जीरो आ जाते हैं ना, वो एक शताब्दी बन जाती है, इट बिकम्स अ सेंचुरी। और सेंचुरी के लिए हमें फोर हंड्रेड से डिवाइड करना पड़ता है, चार सौ से। लेक्चर नंबर दो वापस से देख लीजिए। और जब आपको फोर हंड्रेड से डिवाइड करना पड़ेगा तो चलिए दो जीरो दो जीरो कैंसिल, eighteen by four, eighteen by four हो रहा है क्या डिवाइड?
नहीं हो रहा है ना, इसका मतलब कि ये लीप ईयर नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि ये इसमें भी 28 की फरवरी होगी भाई, इसमें भी 28 की फरवरी होगी। अब, अब क्या फिर चेक करो आगे, देखो 97 को तो खैर हो ही नहीं सकता, 29 फरवरी अगले साल तो आनी ही नहीं, ठीक है, ये होगा ही नहीं। अब एक ही ऑप्शन बचा है, 1804 होगा। वैसे 1804 को चेक कर लो भाई कैसे होगा। देखो डबल जीरो तो है नहीं, और अगर डबल जीरो नहीं है तो it is very easy to solve. अब हमें 4 से डिवाइड करना पड़ेगा, आखिरी दो डिजिट को 4 से डिवाइड कीजिए, और 4 से डिवाइड हो रहा है जी, तो ये लीप ईयर है। और जहां डबल जीरो आ जाए ना उसे 400 से डिवाइड करना पड़ता है। क्लियर हुआ कॉन्सेप्ट? तो आज एक और नई चीज़ आपको पता लगी, और वो आपको पता लगा कि भाई कोई कंपल्शन नहीं है, there is no compulsion that leap year repeats every 4 years, after every 4 years. No, it's not hard and fast rule. Leap year जो है वो 8 वर्षों में भी आ सकता है, पॉसिबली है 12 वर्षों में भी आ सकता है भाई, ठीक है ना। तो क्लियर हो गया आपको। एक और बात मैं बताता हूँ, ये 29 फरवरी को पैदा होना, और इसमें ऐसा नहीं है कि कोई, अ, 29 फैब को बच्चा पैदा हो गया तो उसने कोई गुनाह कर दिया, ऐसा बिल्कुल नहीं है। उसे बर्थडे मनाना है तो 28 के बाद में फर्स्ट ऑफ मार्च को भी बर्थडे मना सकता है, क्योंकि अर्थ जो है ना वो एक जैसा ही घूमती है। ऐसा नहीं कि लीप ईयर में कुछ ज़्यादा समय लेती है घूमने में, नहीं, एक जैसा ही घूमती है अर्थ, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि आपको 29 फैब को बर्थडे आता है आप फर्स्ट मार्च को मनाइए, क्योंकि अर्थ जो है वो उसी जगह होती है जो 29 फैब की जगह होती है। क्लियर हो गया है? चलें नेक्स्ट पार्ट। तो स्टूडेंट्स अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं कि कोई भी ईयर जो है वो कब रिपीट होता है, है ना। अ, कोई भी जो वर्ष है वो सेम टू सेम calendar जो है वो कितने टाइम के बाद में वापस अपने अपनी, अ, पुनरावृत्ति करता है। पुनरावृत्ति से मेरा मतलब है रिपीट करता है, ठीक है। तो देखिए इसका मैंने डायरेक्टली, अ, short trick लिखी है गाइज। एक्चुअली short trick इसलिए लिखी है कि आपके बहुत ज़्यादा टाइम एग्जाम में नहीं होता है कि आपको मैं फुल कॉन्सेप्ट बताऊं कि भाई, अ, क्या हमने तरीका इस्तेमाल किया, किस तरह से क्वेश्चंस को सॉल्व किया, डजेंट मैटर। आप कितने कम टाइम में आप क्वेश्चन को सॉल्व कर जा रहे हैं वो चीज़ मैटर करती है। तो देखो, अ, कौन सा वर्ष जो है when year repeat, number 1 point और नंबर 2 पॉइंट। सबसे पहली बात कि जो भी वर्ष है divide last 2 digits by 4। कोई भी वर्ष है उसके आखिरी के दो जो संख्याएं हैं उसको 4 से आप डिवाइड कर दीजिए, divided with 4। Then if the remainder, here R stands for remainder, R का जो मतलब है वो है यहाँ पे शेषफल। शेषफल अगर 0 आता है तो ईयर में 28 जोड़ देना है। समझ पा रहे हैं बात को? देखिए कोई भी वर्ष आपको मैं दे दूं क्वेश्चन में, whatever is the year, and then I ask after how many years it's, it's gonna repeat. Okay, calendar कितने टाइम बाद रिपीट होगा? तो उस स्थिति में आपको क्या करना है, what you need to do exactly, divide the last 2 digits with 4। Okay, और अगर बहुत समय चारों डिजिट को करना है तो कर लीजिए, है ना। So, uh, divide 2, uh, digits by 4, then if remainder is 0 then The year which is given in the question add 28. Okay, it means after 28 years the year will be repeated, which means calendar will be repeated. It means अगर उस दिन फर्स्ट जनवरी को थर्सडे था तो after 28 years first January will be Thursday. ठीक है। If the remainder is 1 then year plus 6, if remainder is 2 और 3 then year plus 11। Clear हो पा रही बात को? शेषफल अगर 0 बचेगा तो जो वर्ष दिया है 28 जोड़ दो, शेषफल 1 बचेगा तो जो भी वर्ष है उसमें 6 जोड़ दो। यदि शेषफल 2 या 3 हो रहा है तो ईयर में, वर्ष में 11 है, 11 जोड़ दीजिए। फटाफट क्वेश्चन को सॉल्व करके दिखाओ। When 1995 will repeat, 1995 कब रिपीट होगा? रिपीट का मतलब ये नहीं है कि जो 1995 में घटा था कुछ तो वो वापस हो गया ना, कि किसी की शादी हो रही थी उन्नीस सौ पचानवे की, उसको लग रहा है कि नहीं अब रिपीट होने वाला है तो इस बार मौका है भागने का, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ जी, तो बस कुछ नहीं यार, क्या मिस्टेक 95 है, आखिरी के दो डिजिट फटाफट कीजिए इसको डिवाइड 4 से। तो क्या करेंगे आप, आप करेंगे 95, यहाँ लिखेंगे 4, चार दूनी आठ, फोर टू एट, नाइन में से एट गया, 1 उतारा 15 हो गया यहाँ पे, सो चार तिया बारह, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ओके, सो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फिफ्टीन में से ट्वेल्व गया 3, सो 3 इज द रिमाइंडर, जो शेषफल है वो 3 बचा। अब अगर शेषफल 3 है तो हाँ यहाँ पे year plus 11, which means 1995 में 11 कर देंगे तो इट विल बी 2006। ठीक है, अरे पचानवे में 10 जोड़ दोगे 2005 हो जाएगा, 11 जोड़ना है। When 1992 repeat, I hope ये नेवर रिपीट हो, क्यों, क्या हुआ था इस दिन? मुंबई बॉम्ब ब्लास्ट हुए थे, ठीक है, तो वैसे हम चाहते नहीं, बट फिर भी 1992 क्या हुआ था इसमें बताओ जरा। calendar रिपीट जो है, लास्ट के दो डिजिट को कर दीजिए डिवाइड बिना सोचे समझे। 92 इसको आप कर दीजिए 4 से डिवाइड, 4 टू जा एट, नौ में से 8 गया 1, बारह बारह, चार तिया बारह, and here it becomes 0। अरे फुल्ली डिवाइड हो गया मेरे भाई, 92 लीप ईयर था। 0 आने का मतलब है 28 ईयर बाद ये रिपीट होना है, it's gonna repeat after 28 year, यानी कि 1992 में 28 जोड़ना पड़ेगा। 1992 प्लस 28 कितना हो जाएगा यार, हम्म 2020 हो गया क्या? 10 जोड़ेंगे 2002 होगा, फिर 2012 होगा, फिर आठ 2020, ओके। तो इसलिए हम लोग कोरोना में परेशान हुए क्योंकि जो calendar हमने पिछली बार इस्तेमाल किया वो 1992 में किया और इसने कसम से बहुत परेशान किया। <laughs> ठीक है, दोनों ही वर्ष बहुत खतरनाक थे। अब ये 2020 को भी 4 से डिवाइड कर दो तो लास्ट के दो डिजिट हैं, it will be completely divided, again remainder 0, यानी फिर से 28 साल बाद प्रॉब्लम आने जा रही है। अभी से मैं भविष्यवाणी कर रहा हूँ, आई होप मैं रहूँगा तब तक।
ठीक है, चलो जोक पर्पज़ है ना, ऐसा नहीं है इसको कहीं फैला दो सब जगह कि 28 साल पर बाद की कोई भविष्यवाणी कर दी है। खैर फॉर 1703, ये मैंने ईयर्स जानबूझ के आपको दिए कि अब आप इसको सॉल्व कैसे करोगे यार। 1703 है, so you will take only 03, so 03 को 4 से डिवाइड करोगे नहीं भाग जाएगा, कहाँ जाएगा यार, 0 टाइम्स जाएगा ना, क्योंकि 4। अब आपको पता है कि रिमाइंडर क्या बचेगा, शेषफल, शेषफल 3 ही बचेगा। अरे जब डिवाइड नहीं होगा तो शेष जो रिमाइंडर है that will be 3। So if it is 3, तो देखो 2 हो या 3 हो, ईयर में 11 जोड़ना है, तो 703 में 11 जोड़ दीजिए, कितना हो जाएगा भाई 11 साल बाद, 703 प्लस 11, तो ये हो जाएगा भैया 2014, नहीं 2000 नहीं, it will be 1714। ठीक है। अच्छा, कुछ लोग अभी ये दिमाग लगा रहे होंगे कि सर आपने why you are all just discussing 0 1 2 और 3। गाइज, इस uh, पूरे मैटर के अंदर आपको दिया गया है कि you will have to divide it with 4। If you are dividing any digit with 4, obviously there are दो possible remainders are just 0, 1, 2 or 3, which will be less than 4. किसी भी संख्या को यदि आप 4 से भाग कर रहे हैं, 4 से डिवाइड कर रहे हैं, तो जो रिमाइंडर है, शेषफल जो है, वो 4 से कम ही बचेगा। तो या तो 0 होगा या 1 होगा या 2 या 3 होगा। तो ये दिमाग मत लगाना कि सर 5 बच जाए तो क्या होगा, 6 बच जाए तो आपने बताया ही नहीं। ठीक है, और अगर 4 भी बच जाए तो 4 4 से डिवाइड हो जाएगा। अरे यार 4 को तुम एक काम करो, 5 को 4 से डिवाइड करो, 4 एकम 4, 5 में 4 के 1, 1 रिमाइंडर। 6 को कर दो 2 रिमाइंडर, 7 को कर दो 3 रिमाइंडर, और 8 को कर दो तो 4 से फिर डिवाइड हो गया। ठीक है, I hope आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। बिल्कुल लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना अच्छे से एकदम, as you are a very good students. तो गाइज मैं इसी, इसमें इतना ही पढ़ा रहा हूँ, कुछ और भी ज़रूरी क्वेश्चन है, पर जो जिन एग्जाम्स को मैं टारगेट कर रहा हूँ, which is NET paper 1, GATE, general aptitude 2021, REET, SSC bank, तो कोई बहुत ज़्यादा तूफानी क्वेश्चन नहीं आता है, तो आप इन्हीं तरह से क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। तो मुलाकात होगी फिर किसी नए टॉपिक पे किसी नए दिन।